ऑस्ट्रेलियाई सांख्यिकी ब्यूरो के नवीनतम आंकड़ों से पता चलता है कि दिसंबर 2023 में ऑस्ट्रेलिया से चना का निर्यात तेजी से बढ़कर पचानवे हजार टन के करीब पहुंच गया, जो नवंबर के शिपमेंट तैंतीस हजार टन से करीब तीन गुना ज्यादा है। इससे पूर्व वहां से अक्टूबर में लगभग अस्सी हजार टन चना का निर्यात हुआ था। दिसंबर में अकेले बांग्लादेश ने तकरीबन पचहत्तर हजार टन चना का निर्यात हुआ था। दिसंबर में अकेले बांग्लादेश ने तकरीबन पचहत्तर हजार टन चना का आयात किया, जबकि नवंबर तथा अक्टूबर में आयात की मात्रा सात से सात हजार टन से कम रही थी। एबीएस की रिपोर्ट के अनुसार ऑस्ट्रेलिया से वर्ष 2023 की अंतिम तिमाही के दौरान कुल मिलाकर करीब दो दशमलव शून्य आठ लाख टन चना का निर्यात हुआ। इसमें बांग्लादेश को सर्वाधिक सत्तासी हजार टन, पाकिस्तान को अड़तालीस हजार टन, नेपाल को सोलह हजार टन तथा संयुक्त अरब अमीरात यूएई को सैंतीस हजार टन का शिपमेंट भी शामिल है। जहां तक भारत का सवाल है तो इस तिमाही के दौरान यहां ऑस्ट्रेलिया से अक्टूबर में एक हज़ार इकतीस टन, नवंबर में चार सौ तिरसठ टन एवं दिसंबर में तीन हज़ार एक सौ सत्रह टन सहित कुल चार हज़ार छह सौ ग्यारह टन चना का आयात किया गया। ऑस्ट्रेलिया से अक्टूबर दिसंबर 2023 की तिमाही के दौरान उपरोक्त देशों के अलावा कनाडा, मिस्र, Fiji, Indonesia, Italy, Japan, Lebanon, Malaysia, Mauritius, Holland, Singapore, New Zealand, Saudi Arab, South Africa, दक्षिण कोरिया, श्रीलंका, थाईलैंड, तुर्की, अमेरिका, ब्रिटेन तथा यमन जैसे देशों को भी थोड़ी बहुत मात्रा में चना का निर्यात होता है। पाकिस्तान, बांग्लादेश एवं संयुक्त अरब अमीरात जैसे मुस्लिम बहुल देशों में रमज़ान से पूर्व चना के आयात में अच्छी बढ़ोतरी के संकेत मिल रहे हैं। ऑस्ट्रेलिया में चना की नई फसल की कटाई तैयारी समाप्त हो चुकी है और अब इसका निर्यात बढ़ाने का प्रयास जारी है। Bureau report, Market Times TV.